नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारा YouTube channel NISHCHAY ACADEMY पर। आज के इस वीडियो में 18 और 19 जनवरी का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्य प्रदेश का current affairs बन सकता है उसको हम डिस्कस करेंगे, तो वीडियो में जो है लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले यहाँ पर बता देते हैं आपको कि आज के इस वीडियो में हमारा जो कंटेंट है किस प्रकार से रहेगा। तो सबसे पहले आज का मध्य प्रदेश का current affairs हम डिस्कस करेंगे, उसके बाद कल के current affairs का एक बार रिविजन करेंगे और उसके बाद 2021 मध्य प्रदेश का जो current affairs है उसमें महत्वपूर्ण 10 क्वेश्चंस इसके अंतर्गत हम डिस्कस करेंगे। एमपी जीके स्पेशल क्वेश्चंस के अंतर्गत एमपी स्टैटिक जीके के 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे और सबसे लास्ट में एक क्वेश्चन जो कि आपसे कल पूछा गया था उसका जो है आंसर यहाँ पर बताएंगे और एक नया क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा। तो इस प्रकार से हमारा आज का पूरा का पूरा सेशन यहाँ पर रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले आज का जो मध्य प्रदेश का current affairs है उसको यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। तो आज के मध्य प्रदेश के current affairs का पहला क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बहुत ये जो है आपका अभी हाल ही में जो है न्यूज़ में रहा है, इसलिए ये जो क्वेश्चन है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है। क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान की बाघिन टी फिफ्टीन का हाल ही में निधन हो गया है। चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने निकल कर आते हैं, पेंच राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान या माधव राष्ट्रीय उद्यान। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर निकल कर आता है जो पेंच राष्ट्रीय उद्यान की बाघिनी थी जिसका नाम था टी फिफ्टीन, उसका हाल ही में निधन हो गया है। तो यहाँ जो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कि टी फिफ्टीन क्या है, तो यह जो है आपकी बाघिन थी और कहाँ पर थी, तो यह जो है आपकी पेंच राष्ट्रीय उद्यान में यह आपकी थी। चलिए इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर आपको बता देते हैं जो कि कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ पर बनती है। तो मध्य प्रदेश के सिवनी स्थित पेंच अभ्यारण्य में उनतीस शावकों को जन्म दे चुके बाघिन की जो है मौत हो गई है, जिसे कॉलर वाली के नाम से भी जो है वो आपकी मशहूर थी। तो टी फिफ्टीन के नाम से इसको जाना जाता है। कॉलर वाली बाघिन किसे कहा जाता है, तो इसी को यानी कि आपकी यहाँ पर जो टी फिफ्टीन बाघिन है उसको जो है आपको कॉलर वाली बाघिन भी इसको यहाँ पर कहा जाता है। इसी बाघिन को पेंच की रानी और सुपर मोम के नाम से भी इसको जाना जाता है। और कॉलर वाली बाघिन देश में सबसे ज़्यादा शावकों को जन्म देने वाली बाघिन भी आपकी थी। तो देश में सबसे ज़्यादा शावकों को जन्म किसने दिया, आपका कॉलर वाली बाघिन ने दिया। इसको ही आपका पेंच की रानी और सुपर मोम के नाम से भी इसको आपका यहाँ पर जाना जाता है। और किस राष्ट्रीय उद्यान में थी, तो यह जो है आपके पेंच राष्ट्रीय उद्यान में थी। तो यह जो क्वेश्चन है हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि देश में सर्वाधिक शावकों को जो है इसने आपका जन्म दिया था, इसलिए यह वाला जो हमारा लास्ट वाला पॉइंट है यह हमारे लिए और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है।
चलिए यहाँ पर राष्ट्रीय उद्यानों की बात आई है तो मध्य प्रदेश में कुछ राष्ट्रीय उद्यान है और उनका क्षेत्रफल, उनकी स्थापना और वह कहाँ पर स्थित है उनसे जुड़ी जानकारी यहाँ पर आप देख लीजिए। अगर आपसे पूछा जाए कि कान्हा का कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है, मंडला में स्थित है। इसका क्षेत्रफल की बात करें 940 वर्ग किलोमीटर में फैला है। स्थापना इसकी 1955 में जो है आपकी होती है। कुनो राष्ट्रीय उद्यान इसकी बात करें श्योपुर में जो है ये आपका स्थित है, सात सौ उनपचास वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है और 2008 में इसकी आपकी स्थापना होती है। अगला क्वेश्चन है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है, तो पन्ना और छतरपुर जिले में आपका फैला हुआ है, पाँच सौ तिरालीस वर्ग किलोमीटर में फैला है। स्थापना 1981 में होती है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान बात करें होशंगाबाद में स्थित है, पाँच सौ उनतीस वर्ग किलोमीटर में फैला है, 1983 में इसकी स्थापना होती है। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान इसकी बात करें सीधी और शहडोल में यह जो है आपका स्थित है, 1981 में स्थापना होती है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान इसकी बात करें यह जो है आपका उमरिया में स्थित है, स्थापना इसकी 1968 में आपकी होती है। माधव राष्ट्रीय उद्यान की यहाँ पर बात कर लेते हैं तो यह जो है आपका शिवपुरी में स्थित है और 1958 में इसकी स्थापना होती है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान जिसके हाल ही में हमने चर्चा की सिवनी और छिंदवाड़ा में जो है यह आपका स्थित है और स्थापना इसकी वर्ष 1975 में आपकी होती है। अगला है ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है, खंडवा में स्थित है, स्थापना इसकी आपकी 2004 में होती है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान इसकी बात करें भोपाल में स्थित है, 1979 में इसकी स्थापना होती है। 1983 में 26 नवंबर 1983 को इसको, सॉरी 26 जनवरी 1983 को इसको जो है राष्ट्रीय उद्यान का आपका दर्जा दिया जाता है। डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान धार में स्थित है, 2010 में इसकी स्थापना होती है। और फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान जिसे कि आपका डिंडोरी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है, कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है आपका डिंडोरी में स्थित है। 1968 में इसकी स्थापना होती है। और मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो फासिल राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका डिंडोरी में स्थित है। इसे घुघुआ नेशनल पार्क के नाम से भी आपका जाना जाता है। तो यह थे मध्य प्रदेश के कुछ महत्वपूर्ण नेशनल पार्क। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए कि मध्य प्रदेश के किस जिले की मॉडल ताप्ती ठाकुर ने मनाली में मिस मिस विंटर क्वीन 2020 का टाइटल यहाँ पर जीता है। चार ऑप्शन यहाँ पर निकल कर आते हैं, भोपाल, इंदौर, उज्जैन या रतलाम। तो राइट आंसर यहाँ पर आपका बनता है भोपाल जिले की जो मॉडल है ताप्ती ठाकुर, उन्होंने मनाली में मिस विंटर क्वीन 2020 का टाइटल जो है इन्होंने यहाँ पर जीता है। ऑप्शन है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। भोपाल के 17 साल की मॉडल ताप्ती ठाकुर ने मनाली में मिस विंटर क्वीन 2022 का टाइटल जीता है। उसे विंटर कार्निवाल में हुए फैशन शो में भी शो में जो है यह आपका खिताब मिला। तो किस जिले से संबंधित है? मध्य प्रदेश के भोपाल जिले से यह आपकी बिलोंग करती है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कुपोषण उन्मूलन की दिशा में नई पहल के तहत सीएम शिवराज सिंह चौहान ने स्वर्ण प्राशन का उद्घाटन किस जिले में किया? तो चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने है। पहला है भोपाल, दूसरा है इंदौर, तीसरा है उज्जैन और चौथा है रतलाम। तो राइट आंसर यहाँ पर निकल कर आता है ऑप्शन है मध्य प्रदेश के भोपाल जिलों में। भोपाल जिले में कुपोषण उन्मूलन की दिशा में नई पहल करते हुए सीएम शिवराज सिंह जी चौहान ने स्वर्ण प्राशन का जो है आपका यहाँ पर उद्घाटन किया है। सुपोषण जो अभियान है उसी के तहत यहाँ पर आपका स्वर्ण प्राशन का उद्घाटन इनके द्वारा किया गया। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। प्रदेश सरकार कुपोषण का कलंक मिटाने और बच्चों में सुपोषण को बढ़ावा देने के लिए लगातार जो है आपके यहाँ पर प्रयास कर रही है और इसी सिलसिले में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान ने राजधानी भोपाल में तुलसी नगर स्थित आरोग्य भारती कार्यालय में सुपोषण अभियान कार्यक्रम के तहत बच्चों के लिए इम्यूनिटी बूस्टर माने माने गए स्वर्ण प्राशन का जो है आपका उनके द्वारा यहाँ पर प्रदाय किया गया। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी ऐसा माना जा रहा है कि जो तीसरी लहर चल रही है या जो आने वाली है वह जो है बच्चों के लिए ज़्यादा खतरनाक होगी, तो उनके इम्यूनिटी बूस्टर के लिए स्वर्ण प्राशन जो है यहाँ पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान ने सुपोषण कार्यक्रम के तहत स्वर्ण प्राशन जो है आपके यहाँ पर प्रदान किए हैं। तो कहाँ पर प्रदान किए हैं? भोपाल में जो है उनके द्वारा यहाँ पर प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड के अध्यक्ष आपके कौन बने हैं? चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने निकल कर आते हैं, श्री जितेंद्र लिटोरिया, राजेश लाल मेहरा, प्रशांत सिंह या उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर आपका निकल कर आता है ऑप्शन है श्री जितेंद्र सिंह, जितेंद्र लिटोरिया को हाल ही में मध्य प्रदेश खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड के जो है आपके अध्यक्ष यहाँ पर बनाया गया। राजेश लाल मेहरा इनकी बात करें तो वर्तमान में एमपीपीएससी के जो है ये आपके अध्यक्ष है। प्रशांत सिंह इनकी बात करें तो अगर आपसे पूछा जाए, अगर यहाँ पर आपसे यहाँ पर अगर पूछा जाता है कि वर्तमान में मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता कौन है, वर्तमान में मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता कौन है, तो उनका नाम है आपका प्रशांत सिंह है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो राइट आंसर बनता है बनता है ऑप्शन है जितेंद्र लिटोरिया को हाल ही में मध्य प्रदेश खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया है। राजेश लाल मेहरा वर्तमान में एमपीपीएससी या मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के आपके अध्यक्ष है। प्रशांत सिंह इनकी बात करें तो वर्तमान में मध्य प्रदेश के आपके महाअधिवक्ता है। इनसे जुड़ी जानकारी देख लीजिए कि इनको जो है हाल ही में मध्य प्रदेश खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड के अध्यक्ष का जो है इन्होंने पदभार यहाँ पर ग्रहण किया है। वहीं बात करें मध्य प्रदेश खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड की कि इसकी स्थापना कब होती है, उन्नीस सौ साठ इकसठ में इसकी स्थापना आपकी की जाती है और इसका मुख्यालय कहाँ पर है, भोपाल में यह आपका स्थित है। इसी से जुड़ा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लीजिए। देखिए यहाँ पर उद्योग की बात, यहाँ पर जो है बोर्ड की बात आई है, ग्रामोद्योग बोर्ड है, तो इसी प्रकार उद्योगों से संबंधित कुछ बोर्ड जो है हमारे यहाँ मध्य प्रदेश में है, तो उनसे जुड़ी जानकारी आप यहाँ पर देख लीजिए।
सबसे पहले बात करें मध्य प्रदेश लघु उद्योग निगम की कि यह इसकी स्थापना कब होती है। 1969 में इसकी स्थापना की जाती है। कहाँ पर स्थित है? आपका भोपाल में स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा मध्य प्रदेश वस्त्र उद्योग निगम की स्थापना कब होती है? 1970 में। कहाँ पर स्थित है? आपका इंदौर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम, इसकी स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ पैंसठ में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो भोपाल में स्थित है। तो मध्य प्रदेश में उद्योगों के से संबंधित है कुछ निगम यहाँ पर थे, वह जो है आपको यहाँ पर बता दिए। चलिए अब जो है कल के करंट अफेयर्स का यहाँ पर हम रिवीजन कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन निकल कर आता है, केंद्रीय पर्यावरण वन और जल जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा जारी भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा वन क्षेत्र जो है किस राज्य में है? चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने है, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। तो राइट आंसर यहाँ पर निकल कर आता है मध्य प्रदेश। ऑप्शन है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन है, विद्यार्थियों की पढ़ाई निरंतरता के लिए मध्य प्रदेश में कब से हमारा घर हमारा विद्यालय कार्यक्रम जो है शुरू किया जा रहा है? तो राइट आंसर बनता है सत्रह जनवरी से मध्य प्रदेश में हमारा घर हमारा विद्यालय जो कार्यक्रम है वह आपका शुरू किया गया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना द्वारा किस राज्य में क्वांटम प्रयोगशाला की स्थापना की गई? चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने है, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, झारखंड या तमिलनाडु। तो राइट आंसर बनता है मध्य प्रदेश में भारतीय सेना द्वारा क्वांटम प्रयोगशाला की जो है आपकी स्थापना की गई। चलिए यहाँ पर 2021 mp current affairs के 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, NCAER के भूमि रिकॉर्ड और सेवाओं के सूचकांक 2020-21 में मध्य प्रदेश को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? राइट आंसर बनता है मध्य प्रदेश को इसमें आपका प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, स्मार्ट सिटी योजना में देश के 111 शहरों के म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स 2020 में देश में कौन सा शहर आपका नंबर वन पर रहा है? तो हमारा इंदौर शहर इस इंडेक्स में पूरे देश भर में आपका नंबर वन पर रहा है। अगला क्वेश्चन है, फोर्ब्स इंडिया द्वारा मार्च 2021 के कवर पेज और कवर स्टोरी के लिए आशीष मिश्रा को चयनित किया गया। क्वेश्चन है कि आशीष मिश्रा का जो संबंध है मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो यह जो है मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले से बिलोंग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, फरीदाबाद में आयोजित प्रथम राष्ट्रीय पैरा शूटिंग चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी की खिलाड़ी रूबीना फ्रांसिस ने कौन सा पदक जीता है? राइट आंसर बनता है उनके द्वारा स्वर्ण पदक यहाँ पर जीता गया। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का पहला पंचगव्य अनुसंधान केंद्र किस जिले में बनाया जाएगा? राइट आंसर बनता है यह जो है आपका जबलपुर जिले में बनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री आशीर्वाद योजना लागू करने वाला मध्य प्रदेश का दूसरा जिला कौन सा बना है? राइट आंसर बनता है जबलपुर।
अगला क्वेश्चन है, अपना इंक्यूबेशन सेंटर कर, सेंटर शुरू करने वाली देश की पहली स्मार्ट सिटी कौन सी बनी है? तो यह जो है इंदौर बना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि 1500 किलो कबाड़ से देश का सबसे बड़ा लोगो किस जिले में बनाया जाएगा? तो यह जो है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में आपका बनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय द्वारा हुनर हाट का आयोजन मध्य प्रदेश के किस जिले में किया गया? तो इसका आयोजन मध्य प्रदेश के भोपाल जिले में आपका किया गया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राज्य निर्वाचन आयोग ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया? राइट आंसर बनता है सारिका घारू को। और सारिका घारू की बात करें, इनका जो संबंध है मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले से आपके बिलोंग करते हैं। वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्य निर्वाचन आयोग कौन है और निर्वाचन आयुक्त कौन है, अगर उनकी बात करें तो बसंत प्रताप सिंह। बसंत प्रताप सिंह वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्य राज्य निर्वाचन आयुक्त है। चलिए एमपी जीके के स्पेशल क्वेश्चंस के अंतर्गत 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं, जो कि हमारे मध्य प्रदेश के जलप्रपात से संबंधित है। तो सबसे पहले यहाँ पर मध्य प्रदेश में कौन सा जलप्रपात कहाँ पर स्थित है, किस नदी पर बना हुआ है, वो डिस्कस कर लेते हैं। उसके बाद उससे जुड़े हुए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए चचाई जलप्रपात कहाँ पर स्थित है, बीहड़ नदी पर है और किस जिले में जो है आपका स्थित है, तो रीवा में स्थित है। धुआंधार जलप्रपात भेड़ाघाट जबलपुर में आपका स्थित है, किस नदी पर बना हुआ है, नर्मदा नदी पर। कपिल धारा के कपिल धारा जलप्रपात, दुग्धधारा जलप्रपात, इन दोनों की बात करें अनूपपुर जिले में स्थित है और दोनों के दोनों आपके नर्मदा नदी पर बने हुए हैं। सहस्त्रधारा जलप्रपात, मानधार जलप्रपात, इन दोनों की बात करें दोनों के दोनों आपके नर्मदा नदी पर है, लेकिन जो सहस्त्रधारा जलप्रपात है महेश्वर खरगोन में है और मानधार जलप्रपात बड़वा खंडवा में आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, राहतगढ़ जलप्रपात कहाँ पर स्थित है, सागर में स्थित है और किस नदी पर बना हुआ है, चंबल नदी पर आपका बना है। पाताल पानी जलप्रपात, इसकी बात करें किस नदी पर बना हुआ है, चंबल नदी पर आपका बना हुआ है और किस जिले में स्थित है, तो ये आपका इंदौर जिले में स्थित है। कुछ और जलप्रपात यहाँ पर देख लेते हैं। अगर आपसे पूछा जाए बहुटी जलप्रपात कहाँ पर स्थित है, रीवा में स्थित है, किस नदी पर बना हुआ है, बहुटी नदी पर आपका बना हुआ है। केवटी जलप्रपात, इसकी बात करें केवटी नदी पर बना हुआ है, किस जिले में स्थित है, आपका रीवा जिले में स्थित है। डचेस फॉल जो जलप्रपात है कहाँ पर स्थित है, पंचमढ़ी में स्थित है और जो है कौन सी नदी पर निर्मित है, पर्वतीय नदी पर जो है ये आपका बना हुआ है। दर्दी जलप्रपात नर्मदा नदी पर बना हुआ है, हंडिया बड़वा में जो है ये आपका स्थित है। अप्सरा जलप्रपात पंचमढ़ी में जो है आपका स्थित है। पूर्वा जलप्रपात ये जो है आपका रीवा में तमसा नदी पर बना हुआ है। बालकुंड जलप्रपात जो कि आपका बीना में बीना नदी पर बना हुआ है और कहाँ पर स्थित है, तो सागर राहतगढ़ सागर में ये आपको जो है देखने को मिलेगा। पांडव जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? पन्ना के निकट आपका स्थित है। कौन सी नदी पर बना हुआ है? केन नदी पर बना हुआ है। सुल्तानगढ़ जलप्रपात शिवपुरी में है। झाड़ीदार जो जलप्रपात है आपका कहाँ पर स्थित है? इंदौर में स्थित है। टोंस जलप्रपात यह जो है सतना के निकट है, टोंस नदी पर आपका बना हुआ है। शंकर खोह जलप्रपात सिवनी नदी सिवनी में बना हुआ है, सिवनी में स्थित है, जामनेर नदी पर है आपका यह बना हुआ है। रजत जलप्रपात पंचमढ़ी में आपको देखने को मिलेगा। शंकर खोह जलप्रपात जो है खिवनी अभ्यारण्य अभ्यारण्य में जो है आपको देखने को मिलेगा। जमुना जलप्रपात जो है आपको नरसिंहपुर में देखने को मिलेगा। और गांगुलपारा जो जलप्रपात है बेनगंगा नदी पर स्थित है और कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा? बालाघाट में जो है ये आपको देखने को मिलेगा। इससे जुड़े महत्वपूर्ण क्वेश्चंस यहाँ पर आप डिस्कस कर लीजिए। पहला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? चार ऑप्शन है, बहुटी जलप्रपात, कपिल धारा जलप्रपात, चचाई जलप्रपात या धुआंधार जलप्रपात। तो राइट आंसर आपका निकल कर आता है बहुटी जलप्रपात मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। कहाँ पर स्थित है? तो बहुटी नदी पर जो है आपका स्थित है और किस जिले में स्थित है? तो यह जो है आपका रविया रीवा जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, पाताल पानी जलप्रपात किस जिले में स्थित है? तो इसका राइट आंसर बनता है इंदौर जिले में पाताल पानी जलप्रपात आपको देखने को मिलेगा। और इंदौर में भी कहाँ पर? तो महू में जो है यह आपको देखने को मिलेगा। इसी के पास जो है आपका पाताल पानी रेलवे स्टेशन भी स्थित है और उसी का हाल ही में नाम बदलकर जो है टंट्या मामा भील के नाम पर करने की घोषणा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान आपके कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सागर जिले में स्थित जलप्रपात का नाम बताइए। चार ऑप्शन है, चचाई जलप्रपात, राहतगढ़ जलप्रपात, पाताल पानी जलप्रपात या पूर्वा जलप्रपात। तो राइट आंसर निकल कर आता है राहतगढ़ जो जलप्रपात है आपका किस जिले में है? सागर जिले में स्थित है। साथ ही जो आपका भालकुंड जलप्रपात है वह भी आपको यहीं पर देखने को मिलेगा। पाताल पानी जलप्रपात डिस्कस कर चुके हैं, इंदौर में जो है आपका स्थित है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, पांडव जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? चार ऑप्शन है, केन है, टोंस, नर्मदा या पार्वती। तो इसका आपका जो राइट आंसर निकल कर आता है केन नदी पर पांडव जलप्रपात जो है ये आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है। तो राइट आंसर आपका निकल कर आता है धुआंधार जलप्रपात जो है आपका नर्मदा नदी पर स्थित है। और नर्मदा में भी कहाँ पर, तो जो भेड़ाघाट जबलपुर है वहां पर जो है ये आपको देखने को मिलेगा। भेड़ाघाट जबलपुर में जो है ये आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, महेश्वर में कौन सा जलप्रपात है? तो इसका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है सहस्त्रधारा जो जलप्रपात है आपको महेश्वर में जो है देखने को मिलेगा। और महेश्वर किस जिले के अंतर्गत आता है? तो यह जो है आपका खरगोन जिले के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, वेनगंगा नदी पर स्थित जलप्रपात कौन सा है? तो राइट आंसर आपका बनता है गांगुल गांगुलपारा जलप्रपात है वेनगंगा नदी पर जो है आपका स्थित है। और कहाँ पर, किस जिले में स्थित है? तो यह जो है आपका बालाघाट जिले में स्थित है।
अगला क्वेश्चन है, अप्सरा जलप्रपात आपका कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर बनता है पंचमढ़ी में अप्सरा जलप्रपात आपका स्थित है। और पंचमढ़ी किस जिले के अंतर्गत आता है? तो यह जो है आपका होशंगाबाद जिले के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, चंबल नदी पर स्थित जलप्रपात कौन सा है? चार ऑप्शन है, चुलिया जलप्रपात, धुआंधार जलप्रपात, दुग्धधारा जलप्रपात या फिर कपिलधारा जलप्रपात। तो राइट आंसर आपका निकल कर आता है चूलिया जलप्रपात जो है आपका चंबल नदी पर स्थित है। बाकी तीनों के तीनों यानी कि धुआंधार जलप्रपात, दुग्धधारा जलप्रपात और कपिलधारा जलप्रपात, यह तीनों के तीनों आपके किस नदी पर स्थित है? तो यह तीनों के तीनों आपके नर्मदा नदी पर स्थित है। चलिए कल जो क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया था उसका आंसर यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। कल आपसे क्वेश्चन था कि भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष में किया गया। चार ऑप्शन थे, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ पचास या उन्नीस सौ इक्यावन है। तो इसका आपका जो राइट आंसर यहाँ पर निकल कर आता है वो आता है आपका उन्नीस सौ छप्पन में भाषा के आधार पर राज्यों का जो है आपका यहाँ पर पुनर्गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन है जिसका जवाब आप सभी को हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है कि कालियादेह पैलेस किस नदी के तट पर आपका स्थित है। चार ऑप्शन है नर्मदा, केन, शिप्रा या चंबल। तो इसका जो भी राइट आंसर हो आप सभी को जो है हमें यहाँ पर कमेंट करके बताना है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much. Video अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और इसी प्रकार के वीडियो अगर आप डेली चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.